सत्यम सीवम सुल्दरम समीति की और से आयोजित होने वाली सीव यात्रा की तयारिया अपने अंतीम चरम पे है महा सीवरात्री तेहर पे बड़ोदा में पारंपरिक सीव यात्रा पिछले पांच साल से आयोजित हो रही है तब सोंबार को आयोजित होने वाली सीव यात्रा एवं सूरसागर स्थीत महा आर्ती की तैयारिया अपने अंतीम चरम पे है आज विदायक योगेश पटेल एवं महानगर पालिका के अधिकारियों ने सूरसागर का जायजा लिया था गौरतलब है कि अभी सूरसागर के नवी निकरन का काम चल रहा है तब सोंबार को आयोजित होने वाली महा आर्ती में शहर के नागरिकों की शुरक्षा के मद्दे नजर इंतजामात किये जाएंगे फिर भी विदायक योगेश पटल ने जनता से महारती के समय सावधानिया बर्तने की अपील की थी आजो बाजो जे भी तालावनी सफ़ाई कोई भी घगाए रोडा कपची रेती ना पड़ियों शरीया ना पड़िया होई एंजु ध्यान राखो मायूँचे कोई ने वागे नहीं खास करी ने सीव भक्तों ने विननती है कि ठेक तालावनी पासे कोई भी ना जाए चार्यों बाजू बेरिकेटिंग करी थे दर वर्सनी माफ़त तमें महारती मां भाग लेशो जेम बनें रोड उपर बदा उबारे जो अने जही ब्यास्वानी ब्यास्ता चे जही साइड म बूलों भी असे अने सांती थी अंदर आई ने महारती नो महारती मां भाग लेशो